विल्कम टू माई चैनल से प्रकास कलासे दोस्तों आज हम जी सेवन के विशें पढ़ेंगे जो कि इसकी अस्थापना उनीच सो पचातर में ततकालीन विश्की महा सक्ति में या अर्थ बेवस्त था जिसकी ज़्यादा मजबूत थी दोस्तों उनको मिलाकर जी सेवन या जी स दोस्तों जी सेवन है जी सेवन के आस्थापना दोस्तों उनीच सो पचातर में हुई थी दोस्तों जी सेवन की इसमें देखनें महात्पूरे बात है इसका पर्मानेंट हेट क्वार्टर नहीं है ना इसका कोई दोस्तों एक लीगल या रिटेन फ्रेमवर्क नहीं है अब इसका देख लेते हैं अब्जेक्टिव क्या है या तू रिजोल्व इन्टरनेशनल सिकोर्टी एन्ट ग्लोबल इकोनोमिक इकोनोमिक उसके बाद दोस्तों नेशनल सिकोर्टी दोस्तों मैं इसका बता रहा हूँ हिंदी में इसका अर्थ होता है अब्जेक्टिव में सुद्देश होता है कोई इस्यू है या कोई इसका बेशिक प्वाइंट दोस्तों इसके बाद दोस्तों इसका अब्देख लेते हैं और जो थोड़ा-थोड़ा है इसका बेसिक पॉइंट, दोस्तों, इट इज नाट, इट इज नाट है दोस्तों, पर्मानेंट, पर्मानेंट हेड़कॉर्टर्स, दोस्तों, इसका कोई पर्मानेंट हेड़कॉर्टर नहीं है दोस्तों, उसके बाद इसका, दोस्तों, इसकी मेटिंग होती है, दोस्तों, इसकी चेयर मैंसिप या अध्याच्छता, रोटेशन के आधा, रोटेटिंग बेस पर होती है, दोस्तों, जैसे इस बार कोई कंट्री, चेयर मैंसिप अध्याच्छता किया है, तो अगली बार दूसरा देश करेगा, अध्याच्छता दोस्तों, रोटेटिंग बेस पर होता है, रोटेटिंग आधार पर होता है दोस्तों, दोस्तों, जी सेवन का अन्तिम बार दोस्तों, इसका मेटिंग दोजार उन्नीस में, 2019 में, बियारेट दोस्तों, जो कि फ्रांस का एक साहर है, वहाँ पर हुआ था, 2020 में दोस्तों, USA में या उनाइटेश स्टेट साफ अमेरिक्या में होने वाला था, लेकिन कोरोना वारस के कारण इस मीटिंग को अस्थागित कर दिया गया था, 2020 में इसका मीटिंग ब्रेटेन में होगा, जिसे UK कहा जाता है, अब दोस्तों आप लोग इसे नोट डाउन कर लिजिए, अब इसके दोस्तों सदस से देख लेते आएं, फ्रांस है, उसके बाद दोस्तों इटली है, जर्मनी है, ब्रेटेन है दोस्तों जिसे इंग सोट में UK कहा जाता है, उसके बाद दोस्तों इनियाटेड स्टेट साफ अमेरिकिया है, जिसे अमेरिकिया कहा जाता है, उसके बाद कनाड़ा है, और जापान है, यह गुरूप G7 से G8 हो गया था, लेकिन 2014 में रसिये के द्वारा कनाड़ा की अब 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 यह तरीके से जमीन कबजा करने के गारण उसको इस गुरूप से निक्याल दिया गया था, लेकिन दोस्तों अब फिर से G7 बन गया है और G8 हो गया था, दोस्तों उसके बाद चलो, इसका कौन कौन सी कंट्री है, मैं आपको एक बार रिविजन करवा दे रहा हूँ, इसमें फ्रांस है, इटली है, जर्मनी है, ब्रीटेन है, यूएससे है, कनाड़ा है, जापान है, चलो दोस्तों इसका उद्देश हिंदी में देख लेते हैं, अंतराष्टी, अंतराष्टी सुरच्छा, उसके बाद दोस्तों, बैस्विक, आर्थ बेवस्था, ओएल सब दोस्तों, उसके बाद है, राष्टी सुरच्छा, जैसे मुद्दों का समधान करना है, दोस्तों, दोस्तों, राष्टी सुरच्छा के मुद्दों में दोस्तों, ओएल की सप्लाई भी आती है, किसी वी देश के लिए, सुरच्छा के लिए, दोस्तों, आज के युग में जातर कंट्री का अर्थ बेवस्था, ओएल या पेट्रोलियम पर निधारित है, इसमें ओएल की सप्लाई भी आती है, ओएल की सप्लाई को सुनेशित करना, इस सब भी इसके राष्टू देश में सामिल है, एक बार दोस्तों, मैं आपको फिर से रिपीट करवा दे रहा हूँ, इसमें कौन कौन सी कंट्री है, चलो दोस्तों, देख लेते हैं, इसमें फ्रांस है, इटली है, जर्मनी है, ब्रेटेन है, युएस से है, कनाड़ा है, जापान है, दोस्तों, इसकी अस्थापना उनिस सो पचातर में हुई थी, उसके